हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप सभी मेरे पास भई जितने भी रियपियर के स्टुडेंट है वो मैसेज कर रहे हैं और मेरे से पूछ रहे हैं कि सर ये बताईए हम लोग परमोट होंगे या नहीं होंगे तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को डिटेल में बताने व अपना रेजल्ट जारी कर दिया है और उसके अंदर जो सेकिंड स्मेस्टर के अंदर रियपियर वाले स्टुडेंट्स थे उनको भी प्रमोट किया है अब वो प्रमोट कैसे किया है आप लोगों को इस वीडियो के अंदर डिटेल से और बिल्कुल सिम्पल वे में बताने वाला उससे पहले अगर आप चैनल के उपर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब कर लो बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि जो भी मैं एग्जाम से रिलेटीड या एड्मिशन से रिलेटीड अपडेट लेके आऊं तो आप लोगों उसके अलावा इस चैनल के उपर आपको फीजिक्स, मैथ और कमेस्टी से रिलेटीड वीडियो भी मिलते हैं वो आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं IG उनिवस्टी ने तो उसके अंदर जितने भी सेकिंड समेस्टर के स्टुडेंट थे और उनकी रियपियर थी तो उनको परमोट कर दिया है उसके अलावा जीजे उनिवस्टी ने भी एक नोटिस जारी किया है और उस नोटिस के अंदर बताया है कि हम जो रियपियर वाड़े स्टुडेंट हैं उनके मार्क कैसे कैलकुलेट करेंगे तो आप लोगों को स्क्रीन के उपर दिखाई भी दे रहा होगा इसके अंदर जो बी पॉइंट है उसके अंदर मैंसन किया गया है और यह नोटिस आप देख सकते हो डेट 8-7-2020 है भई यानि कि 8 जुलाई का है और इसके अंदर यह मैंसन किया हुआ है इन केस ओफ रियपियर एग्जामिनेशन ओफ पॉर्सीज सबजेक्ट ओफ दोज समेस्टर या इस और इसके अंदर किसी भी स्टुडेंट की रियपियर है तो उसको कैसे पर्मोट करेंगे यह बता रखा है अगर आप लोगों के इंटर्नल मार्क्स बीस में से पंदरा लगे है तो आपके इंटर्नल मार्क्स पंदरा के पंदरा रहेंगे यानि कि इंटर्नल मार्क्स के अंदर कोई चेंच नहीं आने वाड़ा उसके बाद लिखा हुआ है एक बारी फिर से रीडाउट कर देता हूँ इस लाइन को and external marks shall be calculated on the basis of average marks in theory and practical courses including internal marks यानि कि जिन students की किसी भी semester या even semester के अंदर reappear है तो उनको reappear के marks छोरी plus practical plus including internal marks दिये जाएंगे यानि कि आपके external marks count होंगे आपके internal marks count होंगे यानि कि इन दोनों को count करके इनकी average निकाड़े जाएगी अगर आपको मोटे तोर से बताओं तो आपके जो छोरी के अंदर marks आए है पलस आप लोगों के practical के अंदर जो marks आए है पलस आप लोगों के जो internal ठीक है इन सभी का क्या निकाड़ा जाएगा average निकाड़ा जाएगा क्या निकाड़ा जाएगा average निकाड़ा जाएगा और ये average निकाड़ने के बाद आप लोगों को promote किया जाएगा अब इस एवरेज के बारे में मैं आप लोगों को डिटेल से बताता हूँ, मेरे पास बोट सारे स्टुडेंट्स के मैसिज आते हैं भई, सब के रिपलाई करना पोसीबल नहीं होता, तो इसलिए भई मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो आपको क्या करना है, मैंने एक एक एग सेंट है, उसके अलावा ये थोरी का पेपर है, इसके अंदर इसके जीरो मार्क से यानि रियापियर, उसके बाद ये प्रैक्टिकल का पेपर है, इसके अंदर इसकी क्या है, रियापियर, तो मैंने जितने केस हो सकते हैं, इसके अंदर ले लिये हैं, और आप लोगों को ड एड करना है 58 plus 32 plus 15 plus 80 plus 20 plus 58 plus 20 plus 65 plus 60 plus 70 इन सभी को एड करोगे तो आपको जो नंबर मिलेंगे वो मिलेंगे 478 ठीक है आप लोगों को लिख लेना है उसके बाद आप लोगों को मैक्सिमम माक्स वाड़े कोलम के अंदर चले जाना है यानि कि ये मैक्सिमम माक्स वाड़ा कोलम यानि कि मैक्सिमम इतने नंबर का एक पेपर है तो एक पेपर 100 नंबर का है और इसके ये 10 पेपर हुए है तो 100 x 10 किया तो maximum marks 1000 आगे तो मैं आप लोगों को बता दूँ चाहे आपकी 20-80 की स्कीम हो या आप लोगों की 25-50 की स्कीम हो तो ये formula सभी के लिए अपलाई है ठीक है तो जर्नली ये मैंने एक्जामपल लिया है 20-80 के एक्जामपल लिया है तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है जितने marks आए उसको उपर लिख देना है कहा लिख देना है उपर उसके डिवाइड में maximum marks कर देने क्या कर देने है maximum marks कर देने और इसको into में 100 कर देना है क्या कर देना है into में 100 कर देना है एक बारी फिर से repeat करता हूँ, आप लोगों के जितने marks आए उसको उपर लिख लेना है, कितने maximum marks है, 1000 उसको निचे लिख देना है, और into में 100 कर देना है, फिर आपको क्या मिल जाएगी, percentage मिल जाएगी, यानि कि आपके इस semester के अदर कितने percent marks आएगे, तो calculate करेंगे तो 10 से 10, इसे ये, तो ये बन गए 47.8%, 47.8%, अब इसको क्या देखना है आप लोगों को इस percentage के अंदर, अगर आप लोगों की जो ये percentage है, ये 40% से क्या है, जादा है, अगर ये 40% से जादा है, तो आप लोग क्या हो जाओगे बई, परमोट हो जाओगे, क्या हो जाओगे, परमोट ह जाओगे अगर यह आप लोगों की जो परसेंटेज है 40% से कम है तो आप लोग परमोट नहीं होगे ठीक है पहली कंडिशन यह है दूसरी कंडिशन युनिवस्टी वाडों ने बोला है जो यह परसेंटेज आएगी वह इसको हम करेंगे क्या राउंड ओफ क्या करेंगे पाठ आया है ठीक है जैसे ही यह नंबर आई अगर यह पांच से क्या हो बड़ा तो आप लोगों के अगर 47.8% है तो यह परसेंटेज मानी जाएगी 48% ठीक है अगर यह नंबर पांच से छोटा है क्या है पांच से छोटा है तो यह परसेंटेज आप लोगों की हो जाएग क्या करना है, रांड ओफ करना है, पॉइंट के बाद डिजिट देखना है, पांच से छोटा तो 47%, पांच से बढ़ा तो 48%, मेरे पास बहुत सारे स्टुडेंट के मैसीज आते हैं, कि सर मेरे 39.7% मार्क्स बढ़ रहे हैं, तो क्या मैं पर्मोट होंगा या नहीं होंगा, तो आप लोगों को इस केस में ये रांड ओफ वाड़ा पॉर्मोदा लगाना है, अब कैसे करेंगे, सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, रांड ओफ करना है, अब रांड ओफ कैसे करते हैं, टेसिमल के बाद जो नमबर है, उसको देखे, अगर ये नमबर 5 से छोटा है, क्या है 5 से छोटा, तो ये नमबर कितना है, 7, तो 5 से बड़ा है, सबसे पहले देखना है, 5 से बड़ा नमबर होगा, तो ये percentage हो जाएगी 40%, क्या हो जाएगी 40%, अगर ये नमबर 5 से छोटा है, क्या है 5 से छोटा, तो ये percentage 39,39% हो जाएगी, यानि कि आपको round off करने है, तो जि इसके 39.4 है, तो वो परमोट नहीं होगा भरी, ठीक है, तो यहां पर आपको क्या करना है, राउंड ओफ बड़ा तरीका लगाना है, तो पहला काम आप लोगों को क्या करना है, परसेंटेज निकालनी है, और चेक करनी है कि यह 40% से जादा है या नहीं, अगर यह 40% से जादा है, तो आप लोग परमोट होगे, अगर यह 40% से कम है तो आप लोग परमोट नहीं होगे, उसके बाद आप इसको क्या करना है, राउंड ओफ करना है अब राउंड ओफ कैसे करते हैं, यह नमबर देखना है, पांच से छोटा है, तो 47%, 5 से बड़ा है तो 48%, और जिनके 39.6% है वो भी इसको क्या कर ले राउंड ओफ कर ले ठीक है राउंड ओफ कैसे करना है वो मैंने आप लोगों को बता दिया है अब यह तो था भई पता करना कि हम प्रमोट होंगे या नहीं हो उसके बाद बात आती है जो री अपियर आई है इसकी इसके अंदर इसके कितने मांक्स आएंगे वो कैसे कैलकुलेट करने है तो यह तो था भई परसेंटेज निकारने का तरीखा तो इसके कितने मांक्स हो गए बई जब मैंने इसको राउंड ओफ किया तो इसकी जो परसेंटेज आई वो आगी भई 48 परसेंट कितने आगे 48 परसेंट अब यह था आपना जैकिन स्टेप में आप लोगों को क्या करना है, यह देखना है कि इसका जो रियपीर है जिस पेपर के अंदर उस वो पेपर कितने मार्ट का है, यानि कि यह स्टेप करने के बाद आपको एक्सटरनल यानि कि थोरी वाड़े पेपर के कोलम के अदर आ जाना है, तो इसके 20 मार सीने से, आप लोगों को क्या करना है, ये maximum paper कितने का है, 80 का, अगर आप लोगों का पिछे तर का है, तो उपर पिछे तर लिखोगे, अगर आप लोगों का 80 का है, तो आप लोग 80 लिखोगे, तो यहां पर 80 marks का paper है भई, ठीक है, कितने marks का है, 80 marks, तो आप लोग एक काम करें, 80 उपर लिखे, 80 को divide कर दे 100 से ठीक है, side by side में 75 वाड़ों के लिए भी कर रहा हूँ, अगर आपका 75 का paper है तो 75 उपर लिखे, इसको divide कर दे 100 से into में, जो आप दोगों की percentage आई है उसको इससे multiply कर दे similarly यहाँ पर रहने वाड़ा भी, जो आपकी percentage आई उसको यहाँ पर क्या कर दे, multiply कर दे तो अब इसको क्या करें, calculate करें और check करें कितने percent आई हैं, तो इसको मैं calculate कर लेता हूँ इसके आगे भई, 80 divided by 100 into में 48, तो यह इसके भई, 38 point 4 marks आई हैं, तो इसको round off करो तो यह number 5 से छोटा decimal के बाद, तो इसके कितने marks बनगे भई, 38 marks इसके आगे, किसके अंदर यानि कि जो थोरी का paper है, उसके अंदर इसके 80 में से 38 नबर आएंगे यानि कि जहाँ जहाँ थोरी वाड़ा paper 80 marks का है, उसके वहाँ पर 38 marks आएंगे यानि कि यहाँ पर 20 की जगह क्या हो जाएंगे, 38, similarly यहाँ पर भी क्या हो जाएंगे, 38, क्योंकि यह 80 नमबर का paper है, और यहाँ पर भी क्या हो जाएंगे, 38 अब यह देखो, practical कितने marks की है, 100 marks की, अब इसको कैसे calculate करोगे, जो maximum marks है, उसको उपर लिखना है, into में, sorry, maximum marks को उपर लिखना है, divide करना है 100 से, और into में percentage, तो इसके practical के अंदर कितने marks आगे, 100 से 100 कैंसिल, तो यह आगे 48 marks, तो यानि कि जो इसका यह वाड़ा paper है, practical वाड़ इसके अंदर इसके 48 number आ जाएंगे, ठीक है, उसके बाद क्या करना है, total करके देखना है, 38 plus 12, कितना हो गया वाई, 50, internal marks जोडने वाई, उसके बाद आपको 50 number होगे, तो इसके जो re-permote होने के बाद marks it आएगी, उसके अंदर 100 में से 50 number मिलेंगे, अब यहाँ पर 38 है, 38, 10, 48 और 55, यहाँ पर इसके 53 marks हो जाएंगे, similarly यहाँ पर 38, 20, 58, तो इसके अंदर इसके 58 marks हो जाएंगे, और यहाँ पर इसके क्या हो जाएंगे, 20 की जगे, 48 number हो जाएंगे, तो यह तरीका था भई, re-calculate, re-के अंदर जो marks आए है, वो calculate करने का, आप किस तरह से calculate कर सकते हो, म से पहले आपको total वाडे कोलम के अंदर चले जाना है, और यहाँ पर जाने के बाद आपको जो obtained marks है, उन सभी को total कर लेना है, जब मैंने इसके obtained marks total किये, तो यह आगे 48, ठीक है क्या आगे, 478, 48 नहीं, sorry, 488 नमबर आगे 20 के, कितने में से, 1000 में से, तो आपको क्या करना है, म formula बना देता हूँ यहाँ पर, सबसे पहले आपको obtained marks लिखने हैं, जो आपके आए है, divide by total marks, और into में 100 कर देना है, तो यह formula बन गया भई, ठीक है, आपकी percentage calculate करने, तो आपको क्या करना है, जितने marks आए, 488 नहीं, कितने में से, 1000 में से, यह कर लिया है, into में 100 percentage आगे, अगर यह 40% से जादा है, तो आप लोग promote होगे, और 40% से कम है, तो आप लोग promote नहीं होगे, उसके बाद आपको round of कैसे करना है, वो मैंने आप लोगों को बता दिया, फिर check करेंगे, कि जो 80 नंबर का paper हुआ था, इसके कितने marks आएंगे उसमें, अगर यह पिछेतर नंबर का था तो पिछेतर को उपर लिखो, अगर यह 80 का था, 80 को उपर लिखो, 80 को divide कर दो 100 से, और into में जो इसकी percentage आई थी वो कर दो, जब मैंने इसको solve किया और round of किया, तो इसके नंबर आगे 38, तो जो जो 80 नंबर का paper था, उसके 38 marks आ जाएंगे, उसके बाद जो practical का paper था 100 marks का, इसक कितने marks आएंगे, वो भी अपने को calculate करना है, तो इसके लिए कितने marks की practical है, 100 की divide करना है, 100 से, इंटु में जो इसकी percentage आई 48, यानि practical वाले के अंदर 48 marks आएंगे, उसके अलावा आप दोनों, आप लोगों को external, यानि की थोरी, प्लस internal को add कर देना है, तो 38 और 12 को जब मैं add क करूँगा, तो ये 50 हो जाएगा, 38 और 15 को करूँगा, तो 53 हो जाएगा, 38 प्लस 20 को करूँगा, तो ये 58 हो जाएगा, और प्रैक्टिकल के अंदर क्या हो जाएंगे, 48 marks हो जाएंगे, तो इसकी ये DMC आएगी भई, परमोट होने के बाल, तो ये था बिलकुल simple way, जितना easy way में मैं समझा सकता था, तो जितना simple way में मैं समझा सकता था, मैंने आप लोगों को समझा दिया, उसके अलावा, जो 6th semester के student है भई, आज तक की guideline के according, जो final year के student है, उनके exam होगे, तो मैं बता दू, अगर किसी student की 6th semester के अंदर reappear है, तो उसके exam होगे भई, आज तारिक होगी आज डेट होगी भई, अठारा, अठारा तारिक की news के according, अब तक final year के exam होगे, और उसके according, जो 6th semester के अंदर अगर आप लोगों की free है, तो उसका exam होगा, उसके अलावा, जो mercy chance वाड़े student है, अगर second or fourth semester के अंदर किसी की mercy chance के अंदर जो paper है, और उसके अंदर free है, तो उसक लिंक जितने भी reappear से related doubt थे, वो मैंने clear कर दिये, अगर फिर भी अगर आप लोगों का कोई doubt आता है, तो WhatsApp पे message कर सकते हो भई, और अभी तक अगर मैंने किसी का comment का, और message का reply नहीं किया है, तो sorry भई, क्योंकि बहुत सारे message आई हुए है, मैं कर रहा हूं कोशिस reply करने की, बट टाइम लगता है, जल्दी मैं reply करूँ आप लोगों का, उसके अलावा, अगर आप channel के उपर नए हो, तो channel को subscribe कर लो, bell icon press कर लो, ताकि जो भी मैं exam से related या, किसी भी admission से related notice लेके आऊं, तो वो आप लोगों तक पोच जाए, तो thanks for watching a creative study.